सम दी बाहू त्रिभूज के गुण प्रापर्टी आफ आईसो सलेस ट्रेंगल अब तक हमने त्रिभूजों की सरवांग समता से सम्मंदित नेमों का अध्यान किया आईए इन नेमों का प्रयोग त्रिभूज के कुछ गुणों के अध्यान में करें एक त्रिभूज जिसकी दो भुजाय बराबर हो सम दिबाहू त्रिभूज या आईसो सलेस ट्रेंगल कहलाता है अईए सम दिबाहू त्रिभूज की गुणों को समस्ते हैं एक गतिविधी है जिसे हमें करके देखना है एक त्रिभुज की रशना करनी है जिसकी दो भुजाओं की माप 4.5 cm और एक अन्य भुजा 6 cm की हो अब इन भुजाओं के सम्मुख बने कोड़ों को मापिये क्या ये कोड़ बराबर है हाँ ये दोनों कोड़ बराबर है इसी प्रकार विभिन भुजाओं वाले अन्य सम्म दिबाहु त्रिभुज लेकर इस क्रिया कल आपको दोराईए जिससे सम्म दिबाहु त्रिभुज का एक महत्वपूर्ण कोड़ प्रदर्शित होता है कि किसी भी बराबर भुजाओं वाले त्रिभुज में बराबर 10.3 पे बात करने जा रहे हैं. इसमें एक त्रिभुज ABC हमें दिया हुआ है. और इस त्रिभुज में जो शिर्स A है, वहां से हमने उसका कुणारधक AD खीचा हुआ है. ये एक रशना है. लेकिन हमें इस त्रिभुज में जो बात दी हुई है, वो ये है कि तरिभुज A B C में भुजा A B A C के बराबर है यानि जो तरिभुज है वो सम्धि बाहु तरिभुज है और सम्धि बाहु तरिभुज में हमें ये सिद्ध करना है कि बराबर भुजाओं के सामने के जो कौन है वो आपसे बराबर है यानि यदि A, B और A, C बराबर है तो A, B के सामने का कौन C A, C के सामने के कौन B के बराबर है ये हमें सिद्ध करना है यानि इसे हम कौन C कह रहे हैं और ये कौन B है तो ये भी आपसे बराबर होते हैं ये इस प्रमे का कथन है और इसे हम प्रूफ करना चाहते हैं, सिद्ध करना चाहते हैं. तो चले जो जानकारी दी हुई है, वो हम पहले लिख लें. हमें दिया हुआ है त्रिभुज A, B, C एक सम्दी बहुत त्रिभुज है. सम्दी बहुत त्रिभुज है जिसमें A, B बराबर A, C यह हमें दिया हुआ है. हमें सिद्ध करना है सिद्ध करना है इस कोड़ B, कोड़ C के बराबर यानि इस कोड़ के दिए हम पुरा लिखें तो लिखेंगे कोड़ A, B, C कोड़ A, B, C बराबर है कोड़ A, C, B के कोड़ A, C, B के अब हम एक रशना करते हैं जो आपके सामने यहां पर अंकीत की गई है कि हम कोड़ A का अरदा खीचते हैं A, D जो B, C को D पर मिलता है कोड़ A का हमने अरदा खीचा जो A, D है और B, C को D पर मिलता है यह हमने एक छोटी सी रशना कर ली अब इसके अधार पर हमें आगे बढ़ना है तो देखिए हमारे पास क्या क्या चीज़े हैं यह हम देख ले अब दो त्रिभूज हमारे सामने बनना है त्रिभूज A, B, D और त्रिभूज A, C, D तो हम लिखेंगे त्रिभूज A, B, D मे त्रिभूज A, B, D और दूसरा त्रिभूज यहां जो बन रहा है त्रिभूज A, C, D मे कुछ चीज़े हमें दी हुई है कुछ रशना से हमें मिली है और कुछ हमें हर डोडनी है तो आप देख रहे हैं कि यह जो दोनों त्रिभूज बन रहा है A, B, D और A, C, D इसमें पहले वाले त्रिभूज की बुज़ा A, B दूसरे त्रिभूज की बुज़ा A, C के बराबर यह हमें दिया हुआ है तो हम लिखें कि A, B, D और A, C, D में A, B, बराबर A, C यह हमें दिया हुआ है और एक चीज हमने रचना से प्राप्त की जब हमने इस कोड का अर्दक खीचा तो यह जो रिखा खंड A, D है वो पूरे कोड को दो बराबर भागों में बाड़ता है यानि कोड B, A, D बराबर होता है कोड C, A, D के तो हम लिखें कोड B, A, D बराबर है कोड C, A, D के इसे हम लिखें चूंकि A, D कोड B, A, C का अर्दक है इसे हम ब्रेकेट में लिखें रख लें इसका अधार हमें मिल गया और तीसरी चीज़ आप देखिए कि जो भुजा A, D है वो दोनों त्रिभुजों में मौजूद है तो हम लिखें पहले त्रिभुज के लिए A, D बराबर दूसरे त्रिभुज के लिए A, D ये ओभैनिस्ट है तो आप देख रहे हैं कि इस पहले त्रिभुज की दो भुजाए A, B और A, D दूसरे त्रिभुज की करमशा दो भुजाओं A, C और A, D के बराबर है और इन दोनों भुजाओं के बीच बनने वाला कोण इन दोनों भुजाओं की बीच बनने वाले कोण के बराबर है ये तीन चीज़ें आपने हाँ पर देख ले और इसके अधार पर आप देखिए कि यहाँ पर भुजा, कोण, भुजा दूसरे त्रिभुज की भुजा, कोण, भुजा के अलग-अलग बराबर है तो हम कहा सकते हैं कि पहरे त्रिभुज की दो भुजाएं और उनके बीच के कोण दूसरे त्रिभुज की संगत दो भुजाओं और उनके बीच के कोण के बराबर है और इसलिए दोनों त्रिभुज सरवांग सम है तो यहां हम लिखें कि त्रिबुज त्रिबुज A, B, D सर्वांग सम हैं त्रिबुज A, C, D के और यदि दोनों त्रिबुज सर्वांग सम हैं तो उनके बाकी अव्यों भी आपस बराबर होंगे तो इस आधार पर आप कह सकते हैं कि इन दोनों सर्वांग्स त्रिभुजों में जो संगत अव्यों है वो कॉड भी हो सकते हैं और बची भी भुजाएं भी हो सकती है आपस में बराबर होँगी ऐसी परिसिती में आप कॉड B को कॉड C के बराबर कह सकते हैं तो हम लिखें इस आधार पर हमें एक जो प्रणाम मिल रहा है वो ये है कोड़ A B C बराबर कोड़ A C D और यही हमें प्रूफ करना था हमने देखा कि इन दो त्रिभूजों में ये कोड़ इसके बराबर है और यदि इस रेखाखंड को हटा दे अर्दा को हटा दे तो आप देखेंगे इस त्रिभूज की ये दोनों कोड़ आपसे बराबर हैं तो यह सिद्ध हुआ कि यदि किसी त्रिबुज में दो भुजाएं बराबर हैं तो उन भुजाओं के सामने के कौन भी बराबर होते हैं जो यहां आपने लिखा है तो इस तरह से प्रमे आपका सिद्ध होता है